पिलो को सही टेक्सचर प्लेसमेंट देने के लिए इसका मटेरियल मैं रिमूव करूँगा V-Ray UV tools remove materials okay अब इस ग्रुप के अंदर जाऊँगा। ग्रुप के अंदर जाके कोई भी टेक्सचर देना है। मैंने टेक्सचर अप्लाई किया है, लेकिन इसका टेक्सचर प्लेसमेंट सही से नहीं हो रहा है। तो क्या करेंगे? व्यू में जाएँगे हाइडन जियोमेट्री को चेक कर देंगे तो आपको जियोमेट्री दिखेगी। अभी आपको यहाँ पे कोई भी एक सिलेक्ट करना है, कोई भी एक पोर्शन को सिलेक्ट करना है, उस पर राइट क्लिक करना है, टेक्सचर के अंदर जाना है और प्रोजेक्टेड बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये वाला जो प्रोजेक्टेड एरिया है उसको आपको बकेट टूल लेके अल्टर होल्ड करके इसको पिक कर देना है, इतने एरिया को। ये मैंने पिक कर लिया है। उसके बाद सिलेक्ट स्पेस बार से सिलेक्शन टूल सब कुछ सिलेक्ट कर दूंगा और जो हमने पिक किया था वही मैं बकेट टूल लेके अप्लाई कर दूंगा। तभी इसका जो टेक्सचर प्लेसमेंट है वो सही से हो गया है। अब इसका टाइलिंग चेंज करना है तो यहाँ पे अल्टर होल्ड करके इसी को पिक करेंगे, एडिट में जाएंगे और यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं इसका टाइलिंग। उसी तरह यहाँ पे भी आप करेंगे, क्या करना है, इसी ग्रुप के अंदर चले जाऊंगा, ठीक है, और इस ग्रुप के अंदर जाके ही आपको मटेरियल देना है। ओके, तो यहाँ पे मैं कोई भी एक मटेरियल दे देता हूँ। तो इसका जो टेक्सचर प्लेसमेंट सही से नहीं आ रहा है तो क्या करेंगे, अभी हमारा हाइडन ज्योमेट्री एनेबल ही है, किसी एक टेक्सचर पर राइट क्लिक करूँगा, टेक्सचर प्रोजेक्टेड, प्रोजेक्टेड किए गए फेस को आपको बकेट टूल लेकर अल्टर होल्ड करके इसको पिक कर लेना है और सब सिलेक्ट कर लेना है और वापस यहीं पे अप्लाई करना है। तो इसका प्लेसमेंट भी सही हो गया है। ओके, होने के बाद एस्केप की प्रेस करके ग्रुप के बाहर चले आते हैं, व्यू हाइडन ज्योमेट्री ऑफ, और इसका वापस से मैं एडिट में जाके चेंज कर सकता हूँ इसका टाइलिंग। तो इस तरह से आप पिलर के टेक्सचर प्लेसमेंट कर सकते हैं। ओके, ये ग्रुप है, अगर आपने मटेरियल ग्रुप के बाहर से अप्लाई किया है उसके बाद आप ग्रुप के अंदर जाओगे और वापस से मैं यहाँ पे हिडन ज्योमेट्री इनेबल कर देता हूँ और कहीं पे भी आप राइट क्लिक करते हो, ठीक है, तो मुझे यहाँ पे टेक्सचर का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। ओके, तो ऐसा हो तो आपको क्या करना है, ये जो मटेरियल है अभी बकेट टूल लेके अल्टर होल्ड करके यही मटेरियल आपको एक बार पिक कर लेना है। उसके बाद सब कुछ सिलेक्ट करके आपको वापस से इसी जगह पे अप्लाई भी कर देना है। अप्लाई करने के बाद आपको वापस से आप एक कोई भी एक फेस को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे तो अभी आपको टेक्सचर का ऑप्शन दिखाई देगा। प्रोजेक्टेड कर देंगे, सेम चीज़ करनी है, अल्टर होल्ड करेंगे, सब सिलेक्ट कर दिया, बकेट टूल से अप्लाई कर दिया। ओके, उसके बाद आप एस्केप की प्रेस करके ग्रुप के बाहर जा सकते हो, हिडन ज्योमेट्री ऑफ कर सकते हो, इसको आप एडिट में जाके टाइलिंग भी चेंज कर सकते हो। ओके।